मद्धिपरदेश के चतरपुर में ब्राइडल और इंटरनेशनल मेकप को लेकर शेहर के एक निजी होटल में दो दिवसी आवार्ड फंक्शन का आउजन किया गया जिसमें चतरपुर और आसपास के जिलों के प्रतिभागियों ने हिस्सा लेकर मेकप की बारी इकिया सीखी प्रतिभागियों और जजिस को भी प्रभावित किया ये आयोजन तीन और चार जनवरी को चतरपुर में आयोजित किया गया आयोजन करता योगेंद्र योगी ने बताया कि स्थाने स्थर पर ब्यूटी पार्लर में बिना जादा जानकारी के सिर्फ मेकप थोप दिया जात जिसका ग्लैमर आ रहा है वो है मेकव आर्टिस्ट का उसको ध्यान में रखते हूँ यहां की मेकव आर्टिस्ट जबल पूरिंदो और बड़ी-बड़ी सिटीज में यहां की लोग जाते थे और परिशान होती थी जो मेकव गल्स होती थी तो मैंने एक इसलिए लिया कि क्यों को यहीं यह मंच देदे ताकि यह परिशान नहीं हो और उनकी मार्केटेंग यहीं की यहीं हो जाए कि शिर्कत कोई एक नहीं हम लोगोंने पहले फटाफटे गुरुप बनाया गुरुप के साथ में हमारे साथ में यह रेखा सैनी जी है और ही मांशू तामकार जी भाबी इस आयोजन में शामिल हुई बिवहिन ने ब्यूटी पार्लर की संचाली काएं और ब्यूटी आर्टिस्ट के अलावा मौडल से भी हमने बात की और इस कारकम के उद्देश को जाना सब अच्छे लगे मैंने थोड़ा हटके लुक दिया था आज महराश्टियन मतलब वराइटी तो उनने काफी बताई हैं हमारे साथ डिसकस भी करी हैं कि मतलब हम कैसे किस तरह से लुक दे सकते हैं अपनी मौडल्स को भी और एज अ क्लाइट भी हम उनके उपर क्या कर सकते हैं तो उन्होंने हमारे साथ बहुत सारी वराइटी शेयर करी हैं और हम उससे बहुत कुछ सीखे भी हैं और आज हम लोगोंने खुद से अपना मौडल भी रेडी किया है कल सर ने जो सेमिनार दिया था उससे जो हमें टिप्स एंट्रिक्स मिली थी तो उसका यूज करके हमने काफी कुछ सीखा है वहीं सकारकम में शामिल हुई सेलेब्रिटी मन कौर ने बताया कि ये आयुजन चतरपुर जिले के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा और ब्यूटी टेक्निशन को काफी मदद मिलेगी स्पेश्यालिटी तो जितनी तारिफ में करूं अतनी कम है विकेज आरना तो अभी मुझे लगता ही कि ये फिर्स वांचर है जो भी शुरू आए लेकें लेकें आम सो ग्लाइड तो बीड़ पार्ट ऑफ दिस इविन विकेज आप यू कि आप यू कि आप देखते हैं जिन बहुत सार ऐसे लोग है जिनके हस्बेंस हैं उनके फैमली है वो लोग में सपोर्ट करते तो मुझे लगता है कि ये कैसा माध्यम है योगेंदर जी बहुत अच्छा इक अपना बोलते हैं कि ड्यूटी बोल सकते हैं क्या बोल सकते फर्ज निभा रहे हैं जो लोग इतना कुछ हाइड करके बैठे ना एक प्लैटफॉर्म उनके जरीए मिल रहा है उनको